नमस्कार welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. So finally Johnny Depp versus Amber Heard case खत्म हो चुका है और in the end Johnny Depp की बड़ी जीत हुई है इस केस में। नाउ ये एक ऐसा केस है जो इनिशियली था दो हॉलीवुड सेलिब्रिटीज के बीच में, मगर बाद में पूरी दुनिया ने इस केस को फॉलो किया है, क्योंकि जो हियरिंग हो रही थी इस केस की, जो भी यहाँ पर प्रोसीडिंग थी केस की, ये लाइव टेलीकास्ट करी जा रही थी पूरी दुनिया में। लोगों ने यूट्यूब पर मिलियंस ऑफ व्यूज दिए हैं इस केस के ट्रायल पर, और जो वर्डिक्ट आया है इस केस पर, इसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया में महसूस किया जाएगा। फेमिनिज्म पर, मेंस राइट के इशू को लेकर ऑलरेडी बहुत से आपने आर्टिकल देखे होंगे जहां पर लिखा है कि men can be victim too. जो Johnny Depp amber heard का केस है, इससे सबसे बड़ी बात सामने ये आती है कि बिल्कुल एक मेल भी एक रिलेशनशिप में विक्टिम हो सकता है। ऑफ कोर्स ऐसी बात नहीं है कि इससे पहले हमने कोई ऐसा एग्जाम्पल देखा ही नहीं था, मगर एक हाई प्रोफाइल केस में पहली बार हमने देखा है कि a male can be a victim as well. Now इस पूरे केस को डिस्कस करते हैं, मगर सबसे पहले आपको बेसिक जानना होगा कि ये दोनों सेलिब्रिटीज की हिस्ट्री क्या है। Now amber heard और जॉनी डेप ने रिलेशनशिप अपना शुरू किया था हॉलीवुड में 2012 के आसपास। उस वक्त amber heard बहुत नई थी हॉलीवुड में और जॉनी डेप ऑलरेडी एक बहुत ही बड़े एस्टैब्लिश स्टार थे। इन्होंने हॉलीवुड में बड़ी मूवीज दे रखी थी, for example Pirates of the Caribbean series, उसके अलावा एडवर्ड सिजर हैंड्स, बहुत सी मूवीज हैं इनकी। He is a multi millionaire. Johnny Depp की जो टोटल नेटवर्थ है, बताया जाता है कि 100 मिलियन डॉलर से लेकर 200 मिलियन डॉलर के आसपास हो सकती है, मतलब कि हजार या फिर 1500 करोड़ के आसपास की इनकी नेट वैल्यू है। तो दोनों एक्टर्स ने 2014 में सगाई कर ली और फिर 2015 में दोनों की शादी हो जाती है। अब इंटरेस्टिंग बात देखिए, शादी के एक साल बाद ही amber heard ने यहाँ पर फाइल कर दिया डिवोर्स के लिए। जी हाँ, मई 2016 तक amber heard ने यह कहा कि दोनों के बीच में डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, ये इकट्ठा नहीं रह सकते और इनको डिवोर्स चाहिए। और फिर 2017 में सिर्फ दो साल की शादी के बाद दोनों का तलाक हो गया। और सिंस जॉनी डेप एक मल्टी मिलियनेयर है, तो इस छोटी सी शादी के अंडर भी इनको सेवन मिलियन डॉलर पे करने पड़े amber heard को। और amber heard ने यहाँ पर यह कह दिया कि मैं ये जो सात मिलियन डॉलर मुझे मिल रहे हैं जॉनी डेप से, ये मैं डोनेट कर दूंगी। तो ओवरऑल 2017 के आसपास आप कह सकते हैं इनका रिलेशनशिप खत्म हो गया और दोनों ने यहाँ पर amber heard और जॉनी डेप ने यह कह दिया कि हम अपना जो रिलेशनशिप है हम आराम से खत्म कर रहे हैं, we don't have anything against each other. मगर फिर आता है 2018। 2018 में amber heard ने एक आर्टिकल पब्लिश किया, खुद एक आर्टिकल लिखा वॉशिंगटन पोस्ट में, और इस आर्टिकल में इन्होंने जॉनी डेप का नाम लिए बगैर ये कह दिया कि मैं भी एक ऐसी शादी से गुजर चुकी हूं जहां पर मुझको डोमेस्टिक अब्यूज फेस करना पड़ा, मतलब कि मेरा पति मुझको पीटता था। Now even though इन्होंने जॉनी डेप का नाम लिया नहीं है, ये बात अपने आप ऑब्वियस हो जाती है कि ये जॉनी डेप के बारे में ही बात कर रही हैं, क्योंकि इन्होंने अपनी सारी उम्र एक ही शादी करी है और रिसेंटली वो शादी टूटी भी है। तो जॉनी डेप ने यहाँ पर यह कहा कि बिना वजह इनकी इमेज खराब की जा रही है। अब जैसे ही amber heard ने यह आर्टिकल पब्लिश किया वॉशिंगटन पोस्ट में, उसके बाद यूके का एक मीडिया हाउस है द सन के नाम से, इन लोगों ने खुद एक आर्टिकल पब्लिश कर दिया अपनी अखबार में, वहां पर लिटरली लिख दिया कि जॉनी डेप अपनी पत्नी को पीटता है। लिटरली यहाँ पे इन्होंने वर्ड यूज किया Johnny Depp is a wife beater. अब यहाँ पर आप खुद ही समझ सकते हैं कि ऐसे आरोप जब एक एक्टर पे लगेंगे तो उसकी इमेज के साथ क्या होगा। और जॉनी डेप के साथ भी यहाँ पर यही हुआ। Pirates of the Caribbean series एक पूरी फ्रेंचाइज है, बहुत सी मूवीज बन चुकी है यहाँ पर। इस मूवी की सीरीज से जॉनी डेप को निकाल दिया गया। कई और मूवीज थी जॉनी डेप की, वो बंद हो गई अपने आप। कई कंपनीज थी जिनके Johnny Depp main brand ambassador थे, उन कंपनीज ने भी जॉनी डेप को हटा दिया। तो आप कह सकते हैं जॉनी डेप का बहुत ज़्यादा लॉस हुआ, एक इमेज खराब हो गई, फाइनेंशियल लॉस हो गया amber heard की इन एलिगेशंस की वजह से। अब इसके बाद डेप साहब ने यह कहा कि मैं अपनी एक्स वाइफ के अगेंस्ट केस करूंगा डेफेमेशन को लेकर कि मेरी मान हानि हुई है, मेरा नाम खराब किया गया है। उसके अलावा जो यूके का पब्लिशिंग हाउस है द सन, उस पर भी इन्होंने केस कर दिया और ये कहा कि तुम लोगों ने अपने आर्टिकल में मुझको वाइफ बीटर क्यों कहा। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, ये कई लोग नोटिस करते नहीं है ये बात, नवंबर 2020 में यूनाइटेड किंगडम की कोर्ट में जॉनी डेप केस हार चुके थे। जी हाँ, जॉनी डेप को आज के समय यूके में बाय लॉ आराम से कोई भी आर्टिकल लिख सकता है कि ये पत्नी को पीटने वाले एक्टर हैं, he is a wife beater. क्योंकि जिस जज ने जॉनी डेप का केस सुना था यूके में, उसने बोल दिया कि देखो आपने मारपीट तो करी है amber heard के साथ, ये एविडेंस हमको यहाँ पर दिख रहा है, इसलिए हम यहाँ पर कहेंगे कि द सन ने यहाँ पर जो भी आर्टिकल पब्लिश किया है वो ठीक है। तो ये एक बहुत ही बड़ा सेटबैक था जॉनी डेप के लिए, क्योंकि अगला केस जो इनका होने वाला था यूएसए में, वहां पर इनके हारने के चांसेस काफी बढ़ गए थे, क्योंकि यूके में ये ऑलरेडी हार चुके थे। मगर जो यूएसए का केस है, पहली बात तो ये केस काफी डिफरेंट था। जो यूके का केस था वो था Johnny Depp versus the Sun magazine, the Sun publishing house. जो ये यूएसए का केस है ये था Johnny Depp versus Amber Heard के amber heard ने क्यों पब्लिकली मीडिया हाउसेस में ये आर्टिकल पब्लिश कर दिया कि जॉनी डेप एक वाइफ बीटर था, ये अपनी पत्नी को पीटता था। तो यूएसए के केस में देखा गया कि पहली बात तो जॉनी डेप ने जो लॉयर्स थे वो चेंज कर दिए और जो ये नए वकील थे मिस्टर डेप के, ये फॉलो कर रहे थे डार्वो स्ट्रेटजी को। डार्वो स्ट्रेटजी क्या है? डार्वो देखो एक एक्रोनिम है, इसकी फुल फॉर्म है deny, attack, reverse victim and offender. ये यूजुअली डोमेस्टिक वायलेंस के केस में ऐसी स्ट्रेटजी यूज की जाती है जहां पर पति कहता है कि पहली बात तो मैंने अपनी पति को मारा नहीं था, उल्टा मुझको पीटा जाता था और मैं यहाँ पर विक्टिम हूँ, जो पत्नी है यहाँ पे जो मुझ पे आरोप लगा रही है ये एक्चुअली रियल कल्प्रेट है। और जॉनी डेप ने देखो इस पूरे केस में बहुत से एविडेंसेस के साथ ये बात प्रूव कर दी कि बिल्कुल इनको पीटा गया था। बहुत से रिकॉर्डिंग सामने आई जहां पर amber heard ने एडमिट किया कि ये जॉनी डेप को पीटती थी काफी बार।
Johnny Depp ने यही बताया कि एक दो बार तो amber heard ने इन पर एक शराब की बोतल फेंक मारी थी जिससे इनका हाथ टूट गया था, और एक टाइम पे आकर जॉनी डेप की टीम ने इतने सबूत प्रेजेंट कर दिए कि amber heard को भी एडमिट करना पड़ा कि हाँ, इन्होंने जॉनी डेप को मल्टीपल टाइम्स हिट किया था। मगर साथ ही साथ amber heard ने यह भी ऐड किया कि जॉनी डेप ने भी मुझको हनीमून के दौरान काफ़ी बार हिट किया था, ये भी मुझको पीटते थे। तो बेसिकली यहाँ पर amber heard ने यह कहा है कि मैं अपने पति को पीटती थी, मेरा पति भी मुझे पीटता था। ना अपने आप में जो ये कन्फेशन था amber heard का, ये बहुत इंपॉर्टेंट था इस केस के लिए कि बिल्कुल इन्होंने भी जॉनी डेप को मारा था। ये देखकर जो ज्यूरी थी इस कोर्ट में, ये काफ़ी हद तक शॉक थी। अब यहाँ पे मैं ये भी ऐड कर दूँ, यूके में जो केस हुआ था, जो जॉनी डेप हारे थे, वहां पे हारने का मेन रीजन ये था कि वहां पर इनका जो केस है ये सुन रहा था सिर्फ एक जज, जबकि यूएसए में जूरी सिस्टम आपको मिलेगा। जूरी सिस्टम में क्या होता है कि इस तरीके से पब्लिक से जो बहुत सारे नोटेबल लोग हैं, जो रिस्पॉन्सिबल सिटीजन है, वो बैठते हैं, वो भी काफ़ी बार वोटिंग करते हैं, बताते हैं कि इनके हिसाब से कौन गिल्टी है, कौन इनोसेंट है। तो जॉनी डेप ने प्रॉपरली अपना केस सामने रखा कि देखिए ये एक बहुत ही अब्यूसिव मैरिज थी, मुझको काफ़ी बार पीटा गया। और ऑफकोर्स जॉनी डेप ने यह भी बोला कि मैंने खुद कभी amber heard को फिजिकली हर्ट नहीं किया है। और फिर जॉनी डेप ने काफ़ी बार amber heard को झूठा भी साबित कर दिया, क्योंकि आपको याद होगा कि जब जॉनी डेप और amber heard का तलाक हुआ था तब जॉनी डेप ने amber heard को सेवन मिलियन दिए थे, सेवन मिलियन डॉलर्स दिए थे अंडर डिवोर्स सेटलमेंट। अब amber heard ने ये जो कहा था कि ये पैसा ये डोनेट कर देंगी चैरिटी को, ये पैसा एक्चुअली कभी इन्होंने चैरिटी को डोनेट किया नहीं था, खुद रख लिया था। तो वेरियस फ्रंट्स में जब जॉनी डेप ने ये बात दुनिया के सामने रखी कि ये case completely black and white नहीं है, amber heard ने भी बहुत बार झूठ बोला है, ये भी काफी बार हिट करती थी जॉनी डेप को। इन दी एंड यूएसए में जो केस हो रहा था यहाँ पर जॉनी डेप की जीत हुई है। हालांकि कोर्ट ने यहाँ पर यह कहा है कि डेफेमेशन जॉनी डेप ने amber heard की भी की है, मगर amber heard ने जॉनी डेप की भी डेफेमेशन की है, तो दोनों एक दूसरे को पैसा देंगे। अब वर्डिक्ट यहाँ पर यह कह रहा है कि amber heard को दो मिलियन डॉलर मिलेंगे इस केस के एंड में, मगर जॉनी डेप को मिलेंगे दस मिलियन डॉलर। तो amber heard को अभी पे करने हैं जॉनी डेप को आठ मिलियन यूएस डॉलर्स। हालांकि अभी amber heard के पास ऑप्शन है कि यूएसए में जो हायर कोर्ट है वहां पर ये जा सकती हैं इस केस को लेकर, तो अभी इस केस का अंत हुआ नहीं है, ये केस कोई बड़ी बात नहीं है, अभी जो बाकी की कोर्ट्स हैं वहां पर भी चलेगा। मगर इस ट्रायल को देखकर कई जो रिपब्लिकन पार्टी के लोग हैं यूएसए में वो खुशियां मना रहे हैं। वो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि इस केस से साबित हो जाता है कि जो ये मीटू मूवमेंट है ये गलत थी। अब फॉर एग्जांपल डोनाल्ड ट्रंप के जो बेटे हैं डोनाल्ड ट्रंप जूनियर, इन्होंने रिसेंटली ये कहा कि जॉनी डेप की जो ये विक्ट्री है ये एंड है रैबिड फेमिनिज्म की। फेमिनिस्ट मूवमेंट जो यूएसए में बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी उसकी यहाँ पर हार हुई है, ये यहाँ पर कहा है डोनाल्ड ट्रंप के बेटे ने। उसके अलावा कई जो कंजर्वेटिव लोग हैं यूएसए में वो यहाँ पर कह रहे हैं कि इस केस से बिलीव वुमेन की भी हार हुई है। बिलीव वुमेन क्या है? बिलीव वुमेन लिटरली यूएसए में एक मूवमेंट चली थी जो मीटू का कोर कॉन्सेप्ट था। मीटू मूवमेंट में होता क्या था? इस मूवमेंट के अंडर काफ़ी बार क्या होता रहा कि अगर मान लो कोई औरत है, उसके साथ सेक्सुअली किसी एक आदमी ने खराब तरीके से बिहेव किया था या फिर वॉयलेंस किया था एक टाइम में, तो उस वक्त अगर वो औरत पब्लिक के सामने नहीं आई थी तो आज के समय सोशल मीडिया का सहारा लेकर वो उस आदमी पे आरोप लगा सकती है कि इस आदमी ने ये सब किया था मेरे साथ, मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है, कोई फुटेज नहीं है, मगर बिलीव विमेन, विमेन पर आप विश्वास रखिए, वो सही कह रही होंगी अगर वो यहाँ पे आरोप लगा रही हैं। बिना वजह कोई विमेन तो आरोप यहाँ पर लगाएगी नहीं, अगर ये यहाँ पे आरोप लगा रही है तो जेन्युइनली इस आदमी ने कुछ गलत किया होगा। और इस वजह से हॉलीवुड में कई एक्टर हैं जो कैंसिल हो गए। कैंसिल का मतलब ये है कि उनकी फिल्में बंद हो गई, उनके ब्रांड्स ने उनको छोड़ दिया, फाइनेंशियली उनको बहुत बड़ा लॉस हुआ। तो बिल्कुल आप कह सकते हैं कि जो मीटू मूवमेंट है और जो बिलीव विमेन मूवमेंट है, इसको झटका लगा है amber heard के केस से, क्योंकि इस केस में, इस हाई प्रोफाइल केस में ये बात क्लियर हो चुकी है कि man can be a victim as well. एक केस ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट वाला होता है कि हमेशा फीमेल विक्टिम होगी, मेल यहाँ पर अब्यूजर होगा, opposite can happen as well. और रिसेंटली हमने देखा है कि कई कॉमेडियंस ने, फॉर एग्जाम्पल क्रिस रॉक ने यह कह दिया कि बिलीव ऑल वुमेन, ये जो यहाँ पे बात थी बिलीव वुमेन, ये कहते हैं कि believe all women except Amber Heard. तो आप कह लीजिए इस मूवमेंट को धीरे धीरे अब लाइटली लिया जा रहा है ऑल सेक्टर्स में इन यूएस कल्चर। मगर कई फेमिनिस्ट है यूएसए में, वो इस बात को लेकर भी चिंतित है कि जो ऑनलाइन हेटरेट दिखी है amber heard के अगेंस्ट इस केस में, ये भी काफी चिंताजनक है, क्योंकि जॉनी डेप एक मेगा स्टार है, इनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है, बहुत सारे इनके फैन हैं। कई इनके जो फैंस थे उनको ये बात पसंद नहीं आई कि इनका जो फेवरेट एक्टर है इसको टैग किया जा रहा है कि ये एक वाइफ बीटर है। तो कई जॉनी डेप के जो फैंस थे इन्होंने ऑनलाइन वीडियोस बनाई अगेंस्ट amber heard, टिकटॉक पे देखा गया, सोशल मीडिया पे देखा गया, amber heard को काफी रिडिक्यूल किया गया। ऑलमोस्ट पब्लिक चाहती थी कि amber heard ये केस हार जाए। तो कई फेमिनिस्ट यहाँ पर ये भी कह रही हैं यूएसए में कि ये केस एक बहुत ही ज़रा खराब एग्जाम्पल सेट करता है जेंडर इक्वालिटी के इशू को लेकर। नाउ फाइनली मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आप एग्री करते हैं इस केस के वर्डिक्ट से लेकर, क्या आप मानते हैं कि जेन्युइनली यहाँ पर जस्टिस हुआ है, या फिर आप मानते हैं कि कहीं ना कहीं सोशल मीडिया ने इस केस को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर दिया था और इसी वजह से जो वर्डिक्ट यहाँ पे आया है, यहाँ पर जॉनी डेप की जीत हुई है। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे I I T, JEE, NEET, bank, SSC, UPSC, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, क्लिक करिए यूपीएससी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कोर्स जिसमें आपको हैवी सेविंग होती है अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। मान लीजिए अगर आपके पास अभी है एक दो साल का टाइम, आराम से आप 2024-25 में यूपीएससी का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो जो 24 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे अगर आप कोड यूज़ करते हो PD10 तो प्राइसेस गिरने यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.